बावा रामदेव टेंपल इस मंदिर को आधार शेला मंदिर भी कायता है ये जोदपुर में इस्थित है और ये जालोरी गेट और नागोरी गेट के बीच में जो रास्ता है वहाँ पर ये इस्थित है जोदपुर सिटी से साड़े चार किलूमिटर दूर ये मंदिर 1931 इसीवी में बनाया गया था इस मंदिर का निर्मार भीकामेर के माराजा गंगा सिंग की समाधी के पास ही किया गया है ये मंदिर बल्वा पत्थर के पाहड पर बना गवा है और इस पाहड को मसूरिया पार या मसूरिया हिल्स कहते हैं बावा राम देव में 1458 में समाधी प्राप्त की थी बावा राम देव के बारे में कई माननेता और कई कहानिया लोगों के मस्तिश्क में आज भी मौजूद है बावा राम देव जी राजपूर परिवार से थे और उनका सिद्धान था कि सभी लोग एक दूसरे के साथ भाहिचारे की भावना के साथ रहें एक तास्य रहें और सहस्तित की भावना के साथ रहें क्योंकि सब भगवान की आखोंग के सामने बरावर हैं हिंदु धर्म के लोग बावा रामदेव जी को भगवान किष्ण के अफ्तार मानकर उनकी पूजा करते हैं जब कि मुस्लिम लोग उन्हें रामशा पीर के नाम से पूजा करते हैं इस मंदिर में दशन करने के लिए कई संख्या में लोग यहां आते हैं और भड़े ही भक्ति के साथ इस उत्सव को मनाते हैं वे चावल, नारियल, चूर्मा और लकडी के बने घोड़े भी उनको चड़ाते हैं जन्माश्टमी में यहां पर लाखोन चड़ालू आते हैं रजजगा में लोग बजन गाते हैं और कीर्टन करते हैं रज़ान आते हैं यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में लिखकर बताएं इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और ऐसी ही और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें